आज हम बात करने जाहें कि स्पोकर की एडबांस इस्ट्रेक्चर जो हम इंग्लिस लाइज में बोलते हैं बट हमने कैसे यूज़ करें गैस कुछ कंडिशन ऐसी अप्लाई होती है जहां वे हमें समझ में यादक इस सैंटर्स को इंग्लिस में कैसे बोलना है जैसे आपके फ्रेंड में बोला कि यह आपको यूपेसी के त्यारी करना अचे है और आपके किसी थार्ड फ्रेंड में बोला कि नहीं यूपेसी के त्यारी करना इसके बस की बात नहीं है तो इस सैंटर्स को हम इंग्लिस में कैसे बोलेंगे ऐसे कुछ sentences हम नहीं यहाँ पे लिए हैं, जिनने हम English में कैसे बोलेंगे? अब इस sentence का जो rule है, वो है excel plus ing is not my cup of tea. जैसे मैंने बोला, लड़ाई करना मेरे बस की बात नहीं है. तो इस sentence में लड़ाई, मतलब fight के आ रहा है, verb. तो verb में क्या रगाएंगे? ing. Fighting is not my cup of tea. Suppose आपको हैरेंग के सिंख एक बहार जाना पड़ा, आपके पैरेंगे ने बोला, बेटा आपको आपको बहार रेना है. तो आपने आपके पैरेंग से बोला, पापा, अकेले नहीं मेरे बस की बात नहीं है. तो आप इस sentence को English में कैसे बोलोगे? तो रहना इस sentence से वर में क्या है? Live. तो लिब में क्या लगाएंगे हम? ing. So living alone is not my cup of tea. इस प्रकार की sentences को English में इस प्रकार से इस करते हैं. बाकी और दी sentences अट्बान क्लास नेक लेक्चर में लेक्चर में लेके आएंगे. Thank you guys.